हरदोई की कासिमपुर पुलिस के हाथ बुधवार को बड़ी कामयाबी लगी है। पुलिस ने अंतर जनपदीय वाहन चोरों के गिरोह का पर्दाफाश करते हुए 3 लोगों को गिरफ्तार कर उनके कब्जे से 14 मोटरसाइकिल बरामद की है। यह मोटरसाइकिल विभिन्न स्थानों से चोरी की गई थी और नहर कोठी के खंडर में छिपाकर रखी गई थी। पुलिस के मुताबिक इन लोगों ने मोटरसाइकिलों के नंबर प्लेट बदलकर इनको बेचने की तैयारी कर रहे थे। गिरोह का एक सदस्य पुलिस को चकमा देकर मौके से फरार हो गया। पुलिस उसकी लगातार तलाश कर रही है। मामले का खुलासा करते हुए अपर पुलिस अधीक्षक पूर्वी ज्ञानंजय सिंह ने बताया कि जनपद में वाहन चोरी की घटनाओं पर अंकुश लगाने व इनकी बरामदगी के लिए एसपी अमित कुमार के निर्देश पर चेकिंग अभियान चलाया गया था। अभियान के दौरान कल्लावा पुल के पास 2 बाइक पर 3 व्यक्ति आए। उनसे जब कागज मांगे गए तो वे नहीं दिखा सके। इसके बाद पुलिस ने उन्हें हिरासत में लिया और पूछताछ की तो उन्होंने अपने नाम सूरज यादव व आकाश यादव निवासी सनई थाना संडीला व मोबिन निवासी गोगरिया कला थाना बेहटा मुजारा उन्नाव बताया। एएसपी के मुताबिक इनके पास से पुलिस ने 2 मोटरसाइकिल बरामद की और सख्ती से पूछताछ करने पर इन्होंने जरहरा की नहरी कोठी के खंडर में छिपाकर रखी 9 मोटरसाइकिल और बरामद करवाई। एसपी ने बताया कि पूछताछ के दौरान लोगों ने बताया कि यह सभी बाइक की चोरी की है और नंबर प्लेट बदलकर ग्राहक ढूंढकर कम दाम में बेचने का काम करते हैं। इनका एक साथी रामू निवासी सनई फरार हो गया है। पुलिस जिसकी लगातार तलाश कर रही है। एएसपी के मुताबिक इन लोगों ने आसपास के जनपदों में भी वाहन चोरी की घटनाओं को स्वीकार कर लिया है। फिलहाल पुलिस गिरोह के सदस्यों से पूछताछ कर रही है। हरदोई से संवाददाता शाहिद अली की रिपोर्ट।
ये आज मोटरसाइकिल चोरों के गिरोह का भंडाफोड़ हुआ है और इसमें कासिमपुर पुलिस को एक बड़ी सफलता मिली है, जिसमें उन्होंने 14 मोटरसाइकिलें चोरी की उन्होंने बरामद की है और जिसमें से 11 मोटरसाइकिलें कनेक्ट हो गई हैं। उनके मुकदमे पहले से दर्ज हैं और ये पता चल गया कि वो गाड़ियाँ कहाँ से चोरी हुई हैं। सूरज यादव, आकाश यादव, मोबिन, ये 3 व्यक्ति हैं जो कि मोटरसाइकिलों से जा रहे थे और कलरामा पुल के पास चेकिंग में पकड़े गए। उनसे पूछताछ के दौरान इन गाड़ियों की बरामदगी हुई है। इनके विरुद्ध इनको गिरफ्तार करके जेल भेजा जा रहा है। गैंगस्टर एक्ट की भी कार्रवाई कराई जाएगी।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World-class catering, centrally air-conditioned, lush green lawns, state-of-the-art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.